जय श्री राम, जय हनुमान, जय Bageshwar dham sarkar। बागेश्वर धाम का ये उपाय रामबाण उपाय है। ये उपाय खुद dheerendra shastri जी ने बताया है। इस उपाय को करने से आप मालामाल हो सकते हैं। इस उपाय में बस आपको एक नंबर लेकर अपने पर्स में रखना है, चाहे आपके ऊपर कितना ही कर्ज हो। अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा हो, आप धन से संबंधित परेशानियों से जूझ रहे हो, या आपका धन कहीं अटक गया हो, या आपको कोई भी धन का रास्ता नहीं दिखा रहा दिखाई दे रहा हो, तो ये आपको उपाय ज़रूर करना चाहिए। इस उपाय को करने से आपके जीवन में धन से संबंधित कभी समस्या नहीं आएगी और आपके पास हमेशा धन बना रहेगा। आप ये उपाय किसी भी शुभ दिन, शुभ नक्षत्र में कर सकते हैं, चाहे वो सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार, शनिवार का दिन हो। इस उपाय को करने के लिए आपको माँ लक्ष्मी जी का जो प्रिय रंग है, जैसे कि माँ लक्ष्मी जी का प्रिय रंग लाल रंग है, आपको लाल रंग का कोरा कागज़ लेना है। साथ में आपको माँ लक्ष्मी जी की प्रिय चीज़ें कोड़ी लेना है और एक लौंग, ये दो चीज़ आपको लेनी होगी। साथ में आप रोली लीजिए, सूखी रोली में थोड़ा गंगा जल डालकर गीला कर लीजिए। फिर आपको माँ लक्ष्मी जी की तस्वीर के सामने बैठ जाना है और घी का दीपक जलाना है। माता लक्ष्मी जी के सामने बैठकर माता लक्ष्मी जी का प्रिय अंक और धन प्राप्ति का प्रिय अंक जो कि नौ है, वो आपको लाल कागज़ पर रोली से नौ लिखना है और उसके ऊपर महालक्ष्मी का मंत्र ओम महालक्ष्मी नमः ये लिखना है और राइट साइड में आपको माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए स्वास्तिक का निशान बनाना है और उस पेपर को माँ लक्ष्मी जी के चरणों के पास रख देना है। और फिर आपको अपने हाथ की मुट्ठी में लौंग को रखकर आपको माता लक्ष्मी जी का मंत्र बोलना है। माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। ये बोलते हुए लास्ट में आपको नौ अंक भी बोलना है। ओम महालक्ष्मी नमः का कोशिश कीजिए ग्यारह बार, इक्कीस बार या एक सौ एक बार हो सके तो एक सौ एक बार कीजिएगा। फिर कोड़ी और लौंग को उसी कागज़ में रख देना है। अब इसकी एक पुड़िया बनाकर इसे माता के चरणों में रखा छोड़ देना है और जब तक दीपक पूरा जलकर बुझ ना जाए आपको वो पुड़िया को नहीं उठाना है। जैसे ही दीपक आपका पूरा जल के बुझ जाए फिर आप उस पुड़िया को उठाइए और अपने पर्स में रख लीजिए। इस उपाय को करने से आपकी सारी धन संबंधित परेशानियां दूर हो जाएंगी और आप मालामाल हो जाएंगे और माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके पास सदा बनी रहेगी। जय माँ लक्ष्मी।